तो हलो नमस्ते अस्तार गुश्यकार केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है टीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हापर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी होगी मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा के फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक डाउन हुआ जब ये लॉक डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वैरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया है क कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजिटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेड दूर एक गांवे बेजा राशन करीदे के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुली इस वानका हमसर किलिए मास प्पेंदो दो लटो और यामास प्ष्थ पेंदो धूंसमें आ गया कि जो नहीं करना था उन्हाने की पर आय उन्होंने काने बयान की और मैंने जखा कि यह जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वही आपने किया और रहाइती बेवकूफी की चीज़ की अब दिमाग से निकल गया है सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात और से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक्रदाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउठ आ जाना एक उसका सयम खो देना खो खो देना तो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिट है उसका दुख ना समझना वो ऐंटी हुमिन ऐंटी इंसानियत है जो positive tested patient है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने इतियात नहीं रखा गल्दी हमसे हो गई और जो negative है और इतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द positive हो जाएंगे ये guarantee है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है government ने के बाहर मत जाओ social gathering ना करो यही कहा है ना दोस्तियारों से ना मिलो isolation में रहो घर में रहो परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो इस सब किस के लिए उनके लिए नहीं हम सब के लिए नमास पढ़ना एक घर पे पड़ो बुझा पाट करनी घर पे करो बच्वर में यह सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सब को है लेगिन क्या कोई मनना चाहता है यह यहां पर आके यह बात change कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो starting with your own family तुम्हारे बच्चे तुम्हारे माता पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआप करोगे अब आब बताओ पुलीस का साथ देना गवर्मिंट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मिंट की बात नहीं सुन रहें कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे है या पॉजिटिव सोच रहे हो अगर आपके आक्शन सही होते हैं तो यह लोग डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं गुरूप्स में दोस्त लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो क्लवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर लेकिन उनको देखो फिर भी वह उठारा झानियुक्त कर रहे हैं कि ये वीमारी उचनीच जाथ पात, अमीर गरीब चोटा बड़ा कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभार है और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठे और वो भी आप नहीं निभार है मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्हें निकलना शुरू करती है, कमाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं प्लीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं और बैंक में काम कर रहे हैं जिसके वज़े से आप अपने एटियम और अपने अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खत्रे में धाल रहे हो ये कमाल है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सेश आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां? किस और भाग रहे हो? जिन्दकी के और भाग रहे हैं? मौत के और भाग रहे हो? अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो, मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते हैं परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाये पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी भैली जा रही है अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए अक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगा काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते है चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भाद वर वाप कि इतने भाद वर इतने तकत वर वर वाप कि आप अपने परीवार वलों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप है क्यों आप यम्राज और मलेकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनलिल्ला है और राम नाम सकते हैं पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे सन्देवाद